अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को ध्यान से समझेंगे। एट एन इंस्टेंट टी, किसी टी पर the coordinate of a particle are this, x is equal to A T square, y is equal to B T square and z is equal to zero. इसका मतलब आपको x का कोऑर्डिनेट दिया है, y का कोऑर्डिनेट दिया है और z जीरो दिया है। इसका मतलब कौन से प्लेन में है ये? एक्स वाई प्लेन में। सिंपल सी बात है, कौन से प्लेन में है ये? एक्स वाई प्लेन में। अगर मैं यहां पर बात करूं, मान लो ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है, इस वाले प्लेन में है ये, इस वाले प्लेन में z की वैल्यू जीरो है। Then its velocity at the instant t will be, किसी इंस्टेंट t पर इस पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी? एट द इंस्टेंट t पर हमें, हाँ उसी इंस्टेंट t पर हमें निकालनी है। मान लो इस इंस्टेंट ये पार्टिकल जो ऐसे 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 मूव कर रहा है, है ना, कहीं भी हमें नहीं पता किस तरह से मूव कर रहा है, ऐसे ऐसे कर रहा है, कुछ भी ले लो आप। तो मान लो आ, ये ऐसे ऐसे मूव कर रहा था और इस पॉइंट पर, इस पॉइंट पर ये डिस्टेंस आ गई इसकी x, x is equal to A T square, है ना, ये पॉइंट आ गए इसके x is equal to A T square. और y वाली जो लाइन है वो कितनी आ गई भाई, ये भी आपको पता चल रही है, y is equal to B T square. अब बोला जा रहा है यहां पर जो टाइम है t है, इसी टाइम पर इस पार्टिकल की जो वेलोसिटी है वो हमें बताओ, ये क्वेश्चन में पूछा है। इसी पॉइंट पर वेलोसिटी बताओ भैया कितनी होगी। तो जब हम वेलोसिटी निकालेंगे, हमें x दिया है y दिया है, तो हम वेलोसिटी भी ऐसे ही निकालेंगे क्योंकि ये मोशन इन प्लेन का कॉन्सेप्ट है। तो हम जिस डायरेक्शन, पहले x डायरेक्शन में वेलोसिटी निकाल लेंगे जिसको हम बोलेंगे vx। तो vx कितनी होगी भाई, vx हम निकालेंगे तो ये ए टी स्क्वायर, ये किसका फंक्शन है, यहाँ पर वेलोसिटी किसका फंक्शन है, टाइम का। तो यहाँ पर टाइम का फंक्शन है और किसी इंस्टेंट पर निकालना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि यहाँ पर इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी निकलेगी। Vx कितनी हो जाएगी, dx अपॉन में dt, dx अपॉन में dt, that means d by dt, d by dt और ये हो जाएगा ए टी स्क्वायर। अब x की पावर n का जो डिफरेंशिएशन होता है, इसका जो फॉर्मूला होगा वो होगा x की power, sorry not n into x की पावर n माइनस वन, ये ये फॉर्मूला होगा। यहां से हम इस फॉर्मूले को यूज करेंगे। a कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, ये तो सब आप, आपको पता है, d by d by d t और टी स्क्वायर। ये ध्यान रखना, अगर यहाँ x है तो यहाँ भी x होना चाहिए, यहाँ t है तो यहाँ भी t होना चाहिए, तभी आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे। तो यहाँ से हो गया a, और इस फॉर्मूले के हिसाब से t की पावर टू, t x की पावर n, तो n की वैल्यू यहाँ गई, यानी कि टू टी की power two minus one, two t की पावर टू माइनस वन, इसका मतलब आ गया टू ए टी। क्या ये बात क्लियर है? आपको मिल गई वेलोसिटी we एक्स। सिमिलरली हम वी वाई निकाल लेंगे। वी वाई क्या हो जाएगा, d y by d t D y by d t, d by d t, y की वैल्यू हमें दी हुई है, कितनी है भैया, b t square, b t square. Simple आप जो है डिफ्रेंशिएशन करोगे तो b कांस्टेंट है, बाहर आ गया, ये भी आ गया d बाई डी टी। अब मैं डायरेक्ट करने वाला हूं इसको t का स्क्वायर यानी कि टू बी टी। क्या ये बात क्लियर है? हमारे पास आ गया वेलोसिटी we एक्स और वी वाई की वैल्यूज आ गई हैं। Then its velocity at the instant t will be, तो इसका मतलब इस इंस्टेंट पर हमें वेलोसिटी निकालनी है, टोटल वेलोसिटी। तो टोटल वेलोसिटी क्या हो गई, v is equal to v x plus v y, या तो आप इसको ऐसे लिख लो v x i cap j cap, है ना, और ये वेलोसिटी वेक्टर फॉर्म में आ गई। अब अगर आपको इसका मैग्नीट्यूड निकालना है तो आप कैसे निकालते हो इसका मैग्नीट्यूड, आपको पता है, स्क्वायर रूट करोगे वी एक्स का स्क्वायर यानी कि टू ए टी स्क्वायर यानी कि four a square t square plus इसका स्क्वायर फोर और बी स्क्वायर और टी स्क्वायर। समझ में आ गया? किसी को नहीं समझ में आया तो कमेंट कर देना, बहुत सिंपल है भाई। इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर यानी कि टू ए टी का square four a square t square, two b t का square four b square t square, यही सब मैंने यहाँ लिखा हुआ है। तो फोर कौन से, फोर कॉमन है, टी स्क्वायर भी कॉमन है ना, तो टू टी बाहर आ गया, टू टी बाहर आ गया और अंदर बच गया स्क्वायर रूट के अंदर आपका a square plus b square. उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आ गई। Two t into a square plus b square, that means आपका सेकंड ऑप्शन सही है। क्या ये बात क्लियर है? <clears throat> ये मोशन इन प्लेन का कॉन्सेप्ट लगाया है यहाँ पर। किसी पार्टिकल की जो पॉइंट्स हैं, एक्स पॉइंट, वाई पॉइंट, ये वैल्यूज आपको दी हुई थी और हम उसी पॉइंट पर क्या निकाली हमने, वेलोसिटीज निकाली। आप एक्सिलरेशन भी निकाल सकते हो। अगर आप निकालोगे एक्सिलरेशन ए एक्स तो फिर से आप इसका डिफरेंशिएशन करोगे टू ए हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर टी की पावर वन है तो इसका डिफरेंशिएशन वन हो जाएगा, तो टू ए मिल जाएगा। अगर आप एक्सिलरेशन वाई डायरेक्शन में निकालोगे तो टू बी हो जाएगा, तो नेट एक्सिलरेशन कितना हो जाएगा, four a square plus four b square, है ना, फोर बी स्क्वायर। तो जब नेट एक्सिलरेशन या टोटल एक्सिलरेशन निकालोगे तो टू स्क्वायर रूट में a square plus b square आपका आंसर आ जाएगा। क्या ये बात क्लियर है? तो यहां पर हमने मोशन इन प्लेन का जो कॉन्सेप्ट है उसको यूज किया है और उसकी मदद से इस सवाल को किया है। ध्यान रखना डिफरेंशिएशन का जो फॉर्मूला है, ये डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्स की पावर एन का डिफरेंशिएशन एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन। ठीक है, अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया तो भैया वीडियो को अभी लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब आपको अगर इसका अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं W W W dot Vijay academy dot in, वहां जाइए, वहां पर एक रिसोर्स का टैब मिलेगा, वहां से मैं इसका, वहां पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। अगर आपको physics के अंदर कोई भी डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, मैंने यहाँ नंबर दिया हुआ है। आप टेलीग्राम पर ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं physics बाय विजय एकेडमी, वहां पर भी मैं आपके डाउट क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में।